Hello aspirants, welcome to Adda247 CLAT channel. मैं हूं नमन त्रिपाठी, आपका law and current affairs mentor. तो अब आज देखते हैं कि MHCET का नोटिफिकेशन आ चुका है, डेट्स निकल चुकी हैं। 3 ईयर LLB वालों के लिए मार्च में होना है, 5 ईयर LLB वालों के लिए अप्रैल में होना है। तो आइए समझते हैं इस वीडियो में क्या है MHCET का syllabus. तो पहले हम 5 ईयर की बात करते हैं। 5 ईयर की अगर हम देखें तो यहाँ पे आपकी ये पूरी मार्किंग स्कीम है। Legal Aptitude आपके 40 क्वेश्चंस आते हैं, 40 marks, general knowledge 30 marks, logical and analytical reasoning भी 40 marks, English 30 marks, mathematical aptitude 10 marks. तो कुल मिला के आपका 150 मार्क्स का पूरा syllabus बनता है, जिसका आप स्क्रीनशॉट यहाँ से ले सकते हैं। चलिए तो बढ़ते हैं सेक्शन वाइज। तो अगर हम English लैंग्वेज की बात देखें तो English language considerably easy to medium आता है। यहाँ पे कुछ टॉपिक्स आइडेंटिफाई हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं। These are not the complete topics but these are the important topic. जैसे कि आपसे सेंटेंस कंप्लीशन के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और एनालॉजीज पूछी जा सकती है, टेंसेज, वॉइसेस, वर्ड्स के डेफिनेशंस, सिनोनिम एंटोनिम। जैसे कोई वर्ड का पूछ लिया कि इस वर्ड का, for example there is a word called plagiarism, तो प्लेजरिज्म के सिनोनिम क्या होंगे, प्लेजरिज्म का एंटोनिम्स क्या होगा। उसके बाद आपको स्पेलिंग मिस्टेक्स देखनी है, ईडियम्स हैं, फ्रेजेस हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये सारे टॉपिक्स हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये एकदम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो English में जो है PYQs में भी देखे गए हैं कि इन टॉपिक से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं। तो ये आपका English सेक्शन है। और I think English section आपको द हिंदू अगर आप एडिटोरियल पढ़ रहे हैं या फिर आप English नॉवल पढ़ते हैं या इन जनरल आप English मूवीज़ देखते हैं तो वहीं से आपकी English थोड़ी बेटर हो सकती है। और एक नॉर्मन लुइस की बुक आती है word power made easy, that will also gonna help you. चलिए बढ़ते हैं आगे Legal Aptitude में। तो this are the important topics of the legal aptitude, legal proposition. जैसे आपसे लीगल वर्ड्स पूछ सकता है कि इन लीगल वर्ड का क्या मतलब होता है। ऐसे लीगल के कई सारे वर्ड होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल डॉक्ट्रिन्स हैं, doctrines of res judicata, doctrine of stare decisis. तो ये सब वर्ड्स हैं जो एक लीगल टर्मिनोलॉजी से आते हैं, तो लीगल प्रोपोजिशन में पूछा जा सकता है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आते ही हैं। आईपीसी जो अब बदल के हो गया है भारतीय न्याय संहिता, law of torts, contracts, maxims और लीगल हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट लैंडमार्क इवेंट, जैसे कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कब बना, हम लॉ डे कब सेलिब्रेट करते हैं, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कितने आर्टिकल हैं, written the largest written constitution of the world क्या है। तो these are the important legal historical facts जो हमसे पूछे जा सकते हैं। एंड Legal Aptitude में ही आपके सबसे ज़्यादा मार्क्स हैं, 40 मार्क्स, राइट। बढ़ते हैं करंट अफेयर्स की तरफ। General knowledge and current affair, यहाँ पर भी आपको कई वैरायटी के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। हिस्ट्री से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, जनरल साइंस से क्वेश्चन पूछा जाता है। ये इंपॉर्टेंट एरियाज आइडेंटिफाई हुए हैं, जैसे इंडियन इकोनॉमी और उसके वेरियस सेक्टर से पूछा गया है, बजट से कुछ क्वेश्चन आ सकता है, एनवायरमेंटल इशूज हो गए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो गए।
जनरल साइंस एंड टेक्नोलॉजी, तो आपको क्या करना है ना, जो डेली की आपकी द हिंदू हो गया, द इंडियन एक्सप्रेस हो गया, टाइम्स ऑफ इंडिया हो गया, जो भी पेपर आप पढ़ते हैं वहाँ से आप इन फैक्टर्स को हमेशा आइडेंटिफाई करिए। जैसे अभी इंडिया का स्पेस पे काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ चल रहे थे, चंद्रयान थ्री मिशन के बाद से हमने कई सारे नए नए इनिशिएटिव स्पेस पे लिए हैं। इनफैक्ट स्पेस एक्स से भी कोलैबोरेशन हुआ है। एनवायरमेंटल इशूज़ की बात करें, अभी ठंडी के समय में ए क्यू आई का बहुत बड़ा इशू होता है, तो आप ए क्यू आई के स्टैंडर्ड्स को पढ़िए, उसका एक्ट देखिए कहाँ से शुरुआत हुई थी, एयर एक्ट से हम करते हैं, स्टबल बर्निंग का एक बड़ा इशू है, और क्यू है ना, सी क्यू पी राइट, जो क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंसेज हो रही है वो हमें देखना है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको रिसेंट में मिल जाएंगी। बुक्स एंड ऑथर्स, जो बड़े ही फेमस ऑथर्स हैं, कई बुक्स लॉन्च हुई अभी हाल ही में, अ, जयशंकर की बुक लॉन्च हुई हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर की। तो लाइक दिस हमें इंपॉर्टेंट चीज़ों देखना है। आपकी तीन टाइप की हिस्ट्री आएंगी, एंशिएंट, मेडिवल, मॉडर्न, थोड़ी ज्योग्राफी पूछी जाएगी, और मेजर डेवलपमेंट्स जो यूजुअली हमें स्पोर्ट्स के फील्ड में, पॉलिटिक्स के फील्ड में क्या अवार्ड, रिकग्निशन, ऑनर्स, क्या ये सारे रिसेंट डेवलपमेंट्स हुए हैं, ये चीज़ें आपको पूछी जाएंगी। और अगर ये आपको बहुत अच्छे तरीके से करना है तो हमारे पास अभी MHCET की बैचेज लाइव हैं, आप देख सकते हैं। One of the recommended batch है लॉ का महापैक, जो, अ, three year L L B, five year L L B दोनों के लिए मिलता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे प्राइस, तो ये प्राइस जो है अगर आप इसमें आप इसके फीचर्स देखिए, इसमें लाइव ऑनलाइन क्लासेस हैं, more than four thousand live online classes, five twenty test series, three seventy one e books मिलेंगी, एट बुक्स मिलेंगी, और आप अलग-अलग वैलिडिटी सेलेक्ट कर सकते हैं, which is a great features. Live recorded classes हैं, पी डी एफ्स हैं, काउंसलिंग्स हैं, एक्सपीरियंस फैकल्टीज हैं। मैं, मैं आपको टीच करने वाला हूँ legal reasoning. I come from National Law University, तो मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगा, चाहे वो नॉलेज का हो, चाहे वो एन एल यू की लाइफ कैसी होती है, कैसे हम एक लॉ कॉलेज की लाइफ जीते हैं, पाँच साल की लाइफ हमने कैसे जी और आप कैसे उसको एनकैश कर सकते हैं, तो ये मैं आपसे शेयर करूंगा। डाउट सॉल्विंग है, आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं अगर आपको कोई एडमिशन की इंक्वायरी लेनी है। Now for you I have my faculty code, अगर आप इस कोड को लगाते हैं तो आप देख सकते हैं फोर्टी परसेंट ऑफ आपको मिल जाएगा। तो आप N A M A T code लगाइए and then you will get this discount, ठीक है। तो I hope आपको काफ़ी ज़्यादा इससे बेनिफिट मिलने वाला है। तो चलिए टॉपिक पे वापस आते हैं और ये है हमारा फोर्थ, तो ये है आपका लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट होता है क्योंकि एनालिटिकल रीजनिंग ना आपको मज़ा आएगा एक्चुअली सॉल्व करने में। जैसे ब्लड रिलेशंस हो गए, सीरीज कंप्लीशन हो गई, आपको कुछ नंबर की सीरीज बना के दे देगा, फिर क्वेश्चन मार्क की अगला क्या होगा, लाइक कोई ब्लड रिलेशन एनालॉजीज, फिर आपका डायरेक्शन सेंस पूछा जाएगा, कोडिंग डिकोडिंग दी जाएगी, ऐसे कुछ, अ, वर्ड को, ऐसे for example if animal semicolon poor then plant is equals to what, तो एक ऐसा आपको कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चंस आ जाएंगे, राइट। उसके बाद आपकी, अ, Logical Reasoning में वर्बल रीजनिंग और क्रिटिकल रीजनिंग, ये दो एस्पेक्ट्स भी ऐड हुए हैं जिसमें स्ट्रेंथनिंग वीकनिंग के क्वेश्चंस आते हैं। तो लाइक दिस आपका लॉजिकल और एनालिटिकल रीजनिंग भरा है।
और लास्ट सेक्शन है हमारा मैथमेटिक्स, जो कि मात्र 10 नंबर का आता है, लेकिन ये गेम चेंजर होता है, क्योंकि अगर ये आपका स्ट्रॉन्ग है तो 10 नंबर आपके यूं ही बन जाते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अगर बात करें तो प्रॉफिट एंड लॉस है, time and work, speed and distance, algebra, averages, Venn diagrams, तो ये सब बिल्कुल टेंथ स्टैंडर्ड के आते हैं। तो अगर आप थोड़ी सी प्रैक्टिस बेटर करेंगे इसमें तो आपके मार्क्स बहुत अच्छे हो सकते हैं, राइट। तो this was all. I hope आपको syllabus का क्लैरिफिकेशन मिल चुका होगा। एक आर एस अग्रवाल की बुक आती है जिससे आप बहुत अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं मैथ्स और क्रिटिकल रीजनिंग, एनालिटिकल रीजनिंग, तीनों चीज़ें वहाँ से मिल जाएंगी। हमारे यूट्यूब चैनल पर Adda247 पर हमारे यूट्यूब सेशंस होते हैं, सारे सब्जेक्ट्स पे आपको सेशन मिलेंगे। मैं करंट अफेयर्स और लीगल रीजनिंग आपका देख रहा हूँ। अगर इसके अलावा आपको कोई भी डाउट है तो feel free to reach out to me. This is my email ID, आप मुझसे कनेक्ट कीजिए। कोई डाउट्स हैं, कुछ भी आपके कंसर्न्स हैं, please feel free to reach out to me and take a good care and start your preparation as early as possible. Thank you.